नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। किसानों की वेदना और चेहरे पर झलकती उदासी बेशक लोगों को दुखी कर रही है।
किसान को परमिशन जरूरत ही नहीं है, देश इनका थोड़े, किसानों का तो देश है, जहाँ जहाँ मर्जी वहाँ जाएंगे।
कोर्ट आदेश कर दो या ना कर दो, जाएंगे छब्बीस को जाएंगे और कानून वापसी लेंगे।
सरकार और किसान संगठनों के बीच अब तक हुई बैठकों का कोई नतीजा नहीं निकलने के बावजूद किसानों के तेवर और तल्ख होते जा रहे हैं। किसान अन्न उपजाते हैं तभी तो हमारी खाने की मेज सस्ती है। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था और उन्नीस सौ पचास में लागू हुए संविधान में भारत को एक लोकतांत्रिक गणतंत्र घोषित किया गया था। इसका मतलब है कि एक ऐसा देश जहां जनता द्वारा जनता के लिए जनता का शासन होता है।
पार की लड़ाई हमारी, रुकेंगे नहीं। कोर्ट आदेश कर दो या ना कर दो, जाएंगे छब्बीस को जाएंगे और कानून वापसी लेंगे। वापसी ले, कानून वापसी होना चाहिए।
किसी की परमिशन लेने की जरूरत नहीं हमें किसी
ना उसका कोई मतलब नहीं, किसान को परमिशन जरूरत ही नहीं है, देश इनका थोड़े, किसानों का तो देश है, जहाँ जहाँ मर्जी वहाँ जाएंगे।
लोकतंत्र है, आज़ादी मनाने दिवस मनाने का हमें भी वो आधे जा भी जा सकते, हमें भी आज़ाद है, हम भी जाएंगे लेके ट्रैक्टर वहाँ घुमाएंगे, रिहर्सल करेंगे।
बहरहाल ऐसी व्यवस्था तेईस सौ साल पहले ग्रीस की राजधानी एथेंस में भी थी, जिसे लोकतंत्र का जन्म स्थल माना जाता है। लेकिन एथेंस में लोकतंत्र अपने शुरुआती दौर में ही इतना विकृत हो गया था कि लोकतंत्र और जनता के फैसले की आड़ में सुकरात जैसे दार्शनिक को मौत की सजा दे दी गई थी। तब सुकरात ने इसे लोकतंत्र की खामी बताया था। भारत में आज सरकार शायद अपनी बात किसानों को ठीक से समझा नहीं पा रही है और किसानों के बीच भी कई ऐसे नेताओं की कमी साफ दिखाई दे रही है जो बातचीत में ऐसे किसी निष्कर्ष पर पहुंच सके जो सबके लिए मान्य हो, जिसमें सबका साथ सबका विकास हो।
मुझे लगता है सरकार प्यार से बात नहीं करना चाह रही थी, इसी कारण ये बात यहाँ तक पहुँची है। अगर तीन महीने से जब किसान पंजाब में जब आंदोलन कर रहे थे तो कुछ सुनने वाला नहीं था और शायद सरकार यही चाहती थी कि किसानों का धैर्य की परीक्षा ले रही थी और उन्होंने इतना टाइम लिया और ये कि इसको बढ़ने दिया। अगर उनके मन में वास्तव में इच्छा होती किसानों के हमदर्द होने की तो शायद वो इस कानून को पालन कानून कानून को बनाने से पहले वो किसानों के जो नुमाइंदे हैं उनसे बात करते।
kisan andolan में राजनीतिक पार्टियां सिर्फ अपना उल्लू सीधा करने के लिए किसानों के साथ खड़ी हैं ताकि आने वाले चुनाव में जीत हासिल कर सकें। लेकिन चुनाव जीतना ही सिर्फ लोकतंत्र नहीं है, बल्कि लोग द्वारा अपनी सूझबूझ से वोट डालना असली लोकतंत्र है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।